तो चलो यहाँ पर बात करेंगे हम यह है DHS की अड़ोटाइजमेंट इसके पहले हमने DMAR की अभी हम देखेंगे DHS की अड़ोटाइजमेंट ओके डिरेक्टर ओफ हेल्ट सर्विसेज जो आरोगे सेवा अयुक्तले ऐसे हम इसको बोलेंगे तो यह अड़ोटाइजमेंट में हम क्या देखने वाले सबसे इंपोर्टन चीज है गवर्मेंट ने एक पीछन नाम का एक कोर्स रहता है इसको बोलते है पबलीक हेल्थ नर्स तो इसका जो स्कूल है All War Maharashtra DMAR में नहीं है सिर्फ DHS में है अगर आपको government institution में करना है तो यह है यह एक मात्र ऐसा institution है जहाँ पे पीछन होता है जो कि पीछन यह 11 मंत का कोर्स होता है ठीक है कितना 11 अलेवन मंत का कोर्स होता है 11 महने का ठीक है तो अब ये PHN कोन-कोन कर पाएगे जो लोग GNM pass out हुए है वो कर सकते है जो लोग BAC nursing pass out हुए वो भी कर सकते है ठीक है MAC nursing pass out है वो भी कर सकते है अब बोलेंगे सर BAC तो graduate है graduate होने के बाद diploma क्यों करें तो बेटा जो government में है basically अगर आपका GNM हुआ है तो you can do PHN is very good लेकिन government में कुछ ऐसी post रहती है ठीके कि basically आपके पास अगर वो particular डिपलोमा है तो ही आप वो vacancy के लिए apply कर पाओगे ठीके तो इसी के वज़े से यह course करना बहुत important है अगर already आप government में सव कर रहे हो DMR हो या DHS हो अगर आपके पास यह diploma नहीं है तो आपको एक promotions के लिए भी क्योंकि क्या होता है यह separate promotion होता है PHN का then public health sorry psychiatric nurse का and pediatric nurse का ठीके तो इसके लिए यह specialization होना जरूरी है अब बोलते है कि लोग sir मे pharmacy nursing pediatric में हुआ है तो मुझे नहीं मिलता है क्या तो देखिए महाराष्टर में दो health care department है एक DHS DMR ओके DHS ने उनके जो RR है recruitment regulation वो बार-बार change करते है उनको वो updated है बट DMR ने अभी तक उनके RR चेंज नहीं किये तो DMR अभी भी आपको diploma ही मांगता है आप M.A.C. रो PhD रो वो particular subject में लेकिन आपको सिर्फ वो क्या मांगेंगे diploma मांगेंगे आपके पाद diploma है then you are eligible When I was in DMR I tried for psychiatric nurse course क्योंकि मेरा M.A.C. psychiatry में हुआ है मैंने try किया है but at the end मैं fail हो गया क्योंकि मुझे नहीं मिल पाया वो सिर्फ जिनके पास psychiatric diploma था उनको ही उनोंने प्राध्यन ने दिया उनको ही वो जो promotion था वो मिला okay this is my example इसी के वज़े से मैं बोल रहो अगर आप government में काम कर रहे हो DHS हो DMR हो तो please आप अगर GNM हो BSE हो definitely आपने करना चाहिए आपके अगले promotion के लिए ठीक है तो अभी हम बोल देंगे कि यह PHN का course कहा पे है सबसे important है यह course कहा पे है तो यह course है नाकपूर में ठीक है यह course है नाकपूर में अब देखते कहा पे है नाकपूर में नाकपूर में देखो त्री अधिक शिका सारवजनिक आरोगे शुष्ष्ष्या विद्याले नाकपूर में यह सदर में लिबर्टी जो टॉकीज है लिबर्टी टॉकीज के आजुबाजु में यह विद्याले है यह school है PHN school भी बोलते है इसको PHN school बहुत फेमस है यह नाकपूर में ठीक ह तो अभी बात क्या है यह 11 मंत का कोर्स है यह प्रक्रिया 23-24 की है ठीक है आपको फॉर्म कहां से मिलेगा फॉर्म मिलेगा आपको यही कॉलेज से नाकपूर में जाके फॉर्म मिलेगा जब भी आप फॉर्म लेने के लिए जा रहे हो with all the original document लेके जाईए बहुत important चीज है वह क्योंकि फॉर्म नहीं मिलता है ठीक है तो अट्टाइस अगास से फॉर्म शुरू होंगे तीस अगस तक आपको फॉर्म मिलेंगे ज्यान में रखना उसके बाद अब फॉर्म कब तक आप फिलब करके उनको दे सकते हो तो यह 4 सप्टेमबर तक आप दे सकते हो ठीक है उसके बाद 28 से लेके 6 तारिक तक वो क्या करें पड़तार नहीं करेंगे, जो भी फॉर्म आएंगे, उनका वो क्या करेंगे, एक प्रोविजनल लिस्ट बनाएंगे, eligible and non-eligible candidate की, ठीक है, तो पात्र आनि अपात्र, यहनि eligible and non-eligible की जो लिस्ट है, वो 8 तारिक को लग ठीक है, वो 11th of September को, then उसके बाद 14 तारिक को, final उसको permission मिल जाएगा कि, यह यह candidate को select किया है, कहां से मिलेगा, आरोगे सेवा मुंबई, ओकी सुशुशा विबाग, उपसंचलग, जो है, जो मुंबई में जो बैटते हैं, वहाँ पे जो भी final list बनेगी, उसकी वो पड़ता रड़नी करेंगे, उसको find out करेंगे, कि नहीं, यह बरोबरे list है क्या, according to the reservation, ठीक है, उसके बाद 14 तारिक के final हो जाएंगी, और उसके बाद वो जो list की अनुसार, 18 September को, आपको college join करना पड़ेगा, ठीक है, जो list, eligible list, 11 तारिक, sorry, 11 तारिक को लग जाएंगी, ठीक है, 11 तार आपको final, यह आजाएगा, call आजाएगा, कि नहीं, this is okay, and you can take admissions, उसके बाद, admission होने के बाद, 18 तारिक से आपका college शुरू हो जाएगा, ठीक है, अब important चीज है कि यहाँ पे seats कितने है, and कैसा उनका admission criteria है, तो total seat इसकी बन रही है 30, ठीक है, कितने 30, एक batch में 30 students रहते है, 30 में से, उन्होंने क्या बोला है, कि 70%, okay, 70% student, that means 21 student, आपके, कहा से, सिक्षन, वा संशोदवन, धो मिनित, धो मिनित, हाँ, हाँ, तो उन्होंने बोला है, कि 30 पई की, आरोगेश्यवा आयुकते लायाएचा, अधिनिस तसलेले, रुगना लायाते, that means, DHS के जो student है, उनके 21 student, okay, और 6 student, आपके आएंगे, DMR की, जो education संस्ता है, जो काम कर रहे है, DHS में जो काम कर रहे है, उनके लिए 11, 21 post है, that means, 70%, total seat के 70%, यहने 30 का 70% करेंगे, तो 21 seat, और 30 का 20% करोगे, तो आपके बनेंगे 6 seat, यह DMR की candidate, okay, and, सिर्फ only 3 candidate के लिए है, private candidate, और महानगर पाली का, ज महानगर पाली का, या नाकपुर महानगर पाली का, नवी मुंबए महानगर पाली का, या private जो candidate है, उनको लिए 3 seat, ऐसे मिला कि 30 seat का, यह यहाँ पर, डिवाइडेशन हो जाता है, ठीक है, आप समझ गए आपको, अब क्या चीज़ आएगी, अब यहाँ पर important चीज़ है, कि यह, देखो, 11 मन्त का यह आपको प्रवेश पुस्तिका और प्रवेश अर्ज़ कसा है, तेचा विशी तुम्हाला सांग ना रहे, ठीक है, नाकपुरलाच यह तो कॉलेज आएगी, टोटल, इते तुम्हाला समझू शक्त, कि पोस्ट बेसिक डिपलोमा इन पी एचन, ओके, पोस्ट बेसिक डिपलोमा इन पी एचन के लिए कैसे है, ठीक है, देखो, यहाँ पर बोला, 21 सिट हो गई, आपकी, DHS के कैंडिडेट इन सर्विस, छे, DMER के इन सर्विस कैंडिड के, ठीक है, जो भी आते हो, वो कर लेंगे, ऐसे टोटल, 3 सिट, यहाँ पर अज, हैनि, SC के 4 जगा, ST की 1 जगा, ठीक है, और यहाँ पर 3, जो, VJ की, NTB, NTC, NTD की मिला के, आपकी बनेगी, 3 सिट, उसके बाद, EWS, सोरी, OBC की 6 सिट, EWS की 3 सिट, और ओपन की 13 सिट, ऐसे मिल के, 30 सिट, आपकी, डिवाइड हो जाएगी, अभी, देखिए, क्या होता है, कि, इसके लिए, आप, महारस्टर का, रहेवाशू होना, देखो, डोमेसाहिल होना, बहुत जरूरी है, तभी, आपको, आपको, आडमिशन मेरेगा, ठीक है, उसके बाद, जो भी, डिसेबलिट कि, किसी को मत भीजिए, क्योंकि, वहाँ पे, आपके पूरे डॉकुमेंट, वेरिफाई होंगे, देखेंगे, उसके बाद ही, फॉर्म मिलेगा, ठीक है, अब शूल का करनी, यहने, आपकी फीज कितनी लगेंगी, तो यह रहेंगी, ओपन के लिए, पंदरा सो का, ठीक है, और रिजर्वेशन कैंड़ेट के लिए, वन थाउजन रुपिस का आपको पे करने पड़ेंगे, ब्राउचर लेनी के लिए, ओके, उसके बाद, यह हो गया, अब ही हम बात करेंगे, कोर्स की फीज क्या रहने वाले है, कोर्स की फीज आपकी 10,550 रहने वाले है, ओके, जो 11 मंद का जो कोर्स है, उसकी फीज रहने वाली है, 10,550 रुपे, इतना ही रहेगा, ठीक है, आपको डॉकुमेंट क्या-क्या लखेंगे, ठीक है, तो डॉकुमेंट, देखो सबसे पहला तो आपको शाड़ा सोड़ला चा प्रमान पत्रा, ठीक है, वो रहने वाला है, that means living certificate, कोई भी living certificate है, आपके पास, आपका graduation करे, आपका GNM करे, BAC करे, 10th करे, वो दिखाना है, 10th की mark sheet and board certificate, 12th की mark sheet and board certificate, then GNM या basic BAC nursing होने के बाद, जो आपको mark sheet मिलती है and degree certificate, बहुत मिलेगी, ठीक है, उसके बाद attempt certificate, उसमें क्या है, कि आपका attempt क्या था, ठीक है, आपको school का, 10th का 12th का and nursing का attempt certificate आपको देना पड़ेगा, उसके बाद registration certificate, आपका nursing का registration certificate लगेगा and renew की हुई, जो पावती रहेगी, वो भी आपको submit करने पड़ेगे, अगर आप DMER या DHS से candidate हो, in-service candidate हो, तो आपको कम से कम पास साल का experience चाहिए, वो particular institution होने, ठीक है, देखो, यहाँ पे क्या ल काम के लिए था अनुभो असलाचे परमान पत्रा, ओके, that means you have to take experience certificate from your materan office और from your dean, कम से कम आपको 5 years का experience होना है, तभी आपको merit list में प्राध्यन मिलेगा, ठीक है, धान में रखना, अगर आपको 3 या 4 साल का हुआ है, और कोई आप से 5 साल का experience है, तो उसको ज्याधा प्राध थिक है, तो इस प्रोबेशन कम्पलीट जाले नंतर, तुम्हाला, प्रोबेशन मदे तुम्हाला, जसे MSCIT certificate या बाकी जे certificate है, जसे दहा वीचे आपर वीचे मराटी वीशे वगर नंतर, सगड़ा एक्जाम वगरे सगड़ा क्लियर जाले नंतर, और दोन वर्ष तुम्हें झुख सुट्य वगरून, जसे प्रोबेशन कम्पलीट जाले नंतर, नंतर बमेशन कम्पलीशन कम्पलीशन केन रचाटिक ज मदेख द्यावर लागेल जर तुम्हें OBC या NTC, NTV, EHC यह तर सल्थर, SCST लाज छी गरज नहीं है छी ठीक है त्यचान अंतर यह EWC से चलते EWC से तुम्हाला द्यावर लागेल आनी तेचान अंतर तुम्हाला द्यावर लागेल एक मेडिकल सेटिपिकेट, मेडिकल सेटिपिकेट सा परफार्मा तुम्हाला भेटून जाईल, ठीक है, कुटले ही MBBS दॉक्टर कुरून तुम्ही पनूशकता, एक विहित नमुना है, मी एचा डिस्क्रिप्चन बॉक्स मादे देऊन देना, ठीक है, डाउनलोड कुरून गया, आणि आधार कार्ड सुद्धा तुम्हे लागेल, आणि सग्ड़या जोड़े डॉक्मेंट अशील, 12 तेरा जे डॉक्मेंट आहे, त्या सग्ड़या डॉक्मेंट तुम्हें काय थालेले पाये, अटेस्टेड असन गरजेचा, आहे, अड़ टाइम ऑफ वेरिफिकेशन, तुम्हे लागेल, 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 तुम्हे लाग बेसिक बेसिक नर्सिंग चा सर्वाज अंतिम परिक्षे चा गुना ची बेरिज करूं शर्वाज साधरन गुनवत्ता यादी करना। असा समझ गया चे कि aggregate marks, aggregate of GNM and B.S.C. नर्सिंग ये सगल कंबाइन करूं तुम्से merit list बनेल। पहले तुम्चे काय बगितला जाली बारवी चे मार्क्स बगितला जाली नंतर दुसरा तीते पन सेम जाली ता दहावी चे आं तीते पन सेम जाली ता जे वयानी जासता है त्या कंडिडेट ला प्राध्यन देनेत एहिल होपसो तुम्हाला पीएचन चे आड्मिशन बदल सग्ड़ा गोस्ती क्लियर धाले अस्तिलाच ओके ओके हे परिशेचे स्वरूप बगरे ते नंतर है तुम्ही जॉइन के ले आनते तुम्ही एकजाम तीन एकजाम होना सोड़ा थे फक्त आता या वड़ी फक्त आड्मिशन गेहन गर देचा है तेचा मुड़ा मी है वीडियो ग्यों आले ला हो होपसो तुम्हाला वीडियो देल आवड लासे तरह प्लीज लाइक करा शेयर करा मैक्सिमम गवर्मेंट नर्सेस प्रंत पोजवा प्लस प्रावेट कैंडिडेट सुद्दा करू शकता तो ओके काही ड ही प्लसे ही